नमस्कार दोस्तों, मैं बात करने जा रही हूँ आध्यात्म के बारे में। तो क्या आप लोग भी आध्यात्म को अंधविश्वास मानते हैं? मैं तो अंधविश्वास नहीं मानती हूँ, क्योंकि आध्यात्म जो है वो हर इंसान को उसकी ज़रूरत होती है, क्योंकि हर लोग रिश्तों में भी सच्चाई जानने के लिए प्रयास करते हैं। हर कोई चाहता है कि मुझे हर हर मेरा एक रिश्ता अच्छा हो, क्योंकि बिना विश्वास के, बिना सच्चाई के रिश्ते नहीं बन सकते हैं। अगर हम किसी को परखते हैं तो उसकी सच्चाई को ही परखते हैं। अगर इंसान झूठ बोलता है तो हमारा उससे विश्वास उठ जाता है। और विश्वास की नींव हमें बनाए रखने के लिए आध्यात्मिक होना बहुत आवश्यक है, क्योंकि जो लोग आध्यात्मिक नहीं होते हैं वो अनजाने में कई सारी गलतियाँ कर देते हैं, जिससे उन्हें बाद में बाद में पछतावा होता है और बहुत ही कठिनाई भरा जीवन जीना पड़ता है। एग्ज़ाम्पल ले लेती हूँ कि अगर कोई चोरी करता है तो वो पकड़ा जाएगा और पकड़ा जाएगा तो उसे सज़ा मिलेगी। हो सकता है उसे पाँच साल की सज़ा सुनाई जाए और वह जेल में रहे, तो क्या वो वहाँ सुखी रह पाएगा? नहीं। एक सुखी जीवन बिताने के लिए आध्यात्मिक होना बहुत आवश्यक है। जो लोग आध्यात्म को अपनाते हैं तो वह जीवन में बहुत ही तरक्की कर जाते हैं। और जीवन में तरक्की करने के लिए इंसान का चरित्र, चरित्रवान होना बहुत आवश्यक है, क्योंकि जो लोग चरित्रवान नहीं होते हैं वो आगे कैसे बढ़ सकते हैं? आगे बढ़ने के लिए चरित्रवान होना बहुत आवश्यक है। और एक चरित्रवान होने के लिए आध्यात्मिक ज्ञान का होना अति आवश्यक है। मैं देखती हूँ कि जो आधुनिक युग है वो टेक्निकल बहुत है, बट उसमें आध्यात्म बहुत कम है। आध्यात्म नहीं है। बिना आध्यात्म के जीवन कैसे सफल हो सकता है? इंसान को टेक्निकल होना चाहिए, पढ़ना चाहिए, बहुत ज़्यादा नॉलेजफुल होना चाहिए। और इसी पे बात भी आते हैं, क्या हमें इंग्लिश सीखनी चाहिए? तो मेरा मानना है कि इंग्लिश कोई गलत चीज़ नहीं है। हम कहेंगे जैसे अंग्रेज़ों ने हम पे अत्याचार किए थे, हमें सताया था, तो वह विदेशी भाषा हो गई, हमें विदेशी भाषा को नहीं अपनाना है। बट आज के जो ज़माने में है, इंग्लिश की बहुत ज़रूरत है। इंग्लिश सीखने से कोई विदेशी नहीं बन जाता है और इंग्लिश सीखने के बाद हमें सोचना भी नहीं चाहिए कि हम विदेशी हैं, क्योंकि कई लोग जो हिंदी बोलते हैं ना और जो इंग्लिश जानते हैं तो वो लोग जो हिंदी बोलने वाले हैं उनसे भेदभाव करने लगते हैं और ख़ुद को बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा मानने लगता है। तो मुझे ये बात अच्छी नहीं लगती है कि इंसान पढ़े, नॉलेजफुल बने, लेकिन उसमें उसका घमंड ना हो। इंसान को इस प्रकार रहना चाहिए कि सभी चीज़ों को लेते हुए भी इंसान को एक नॉर्मल इंसान की तरह जीना चाहिए। वही इंसान बहुत आगे जाते हैं। दोस्तों, मैं कई लोगों को देखती हूँ कि जो लोग बहुत ही पढ़े लिखे हो जाते हैं तो वह उसके बाद हर किसी को के सामने उन्हें घमंड होता है कि हम पढ़े लिखे हैं और जो दूसरे हैं उनसे तमीज़ से बात नहीं करते हैं। तो मेरा मानना है कि इंसान को रिस्पेक्ट हर किसी की करनी चाहिए, क्योंकि हर इंसान खुद में एक अच्छा इंसान होता है। हर कोई चाहता है कि मेरी रिस्पेक्ट बने, क्योंकि जहाँ किसी की रिस्पेक्ट नहीं होती है वहाँ वह एक पल भी नहीं रहना चाहेगा। मैं अपने वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। थैंक यू दोस्तों।